हाय फ्रेंड्स, मैं आरती अपने यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत करती हूँ। तो आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में सिखाने वाली हूँ कि आप baby mauza kaise बनाइएगा। तो फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आएँ तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करें, बेल आइकन दबा लें ताकि मेरा वीडियो आपको आसानी से मिल जाए। और video को लास्ट तक ज़रूर देखें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और एक दूसरे के साथ share ज़रूर करें और comment ज़रूर करें। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं ये न्यू बॉर्न बेबी के लिए बना रही हूँ। मेरी बहन को बेटा हुआ है, उसी के, उसको देने के लिए मैं ये एक छोटा सा मोजा बना रही हूँ। तो ये मैं देखिए दो कलर में ऊन ली हूँ और इस पर मैं तेईस फंदे डालकर दोनों तरफ से सीधा सीधा बुनकर ये जो आपको उल्टी लाइन दिखाई दे रहा है तो ये आप दोनों तरफ से सीधा सीधा बुनिएगा। देखिए इस तरह से आगे से भी सीधा और पीछे से भी सीधा बुनिएगा तो ये आपका उल्टी जो दिख रहा है ये आपका उल्टा लाइन बन जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आप नौ नंबर की सिलाई लीजिएगा और पचास से साठ ग्राम ऊन ले लीजिएगा। और जब ये आपका बारह लाइन आगे से दिखने लगे ये उल्टा उल्टा, तो आप इसको बंद कर दीजिएगा बुनना। उसके बाद मैं आगे आपको डिज़ाइन बताऊंगी जो आप आगे डिज़ाइन क्या बनाइएगा। तो आप लोग video पर बने रहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, ये बारह लाइन बन के कंप्लीट हो गया है। तो आप लोग ऐसे ही बना लीजिएगा और उसके बाद यहाँ पर आप पंद्रह फंदे इस साइड में छोड़ दीजिएगा। और यहाँ देखिए आठ फंदे को आपको बंद करना है, तो दो फंदा का एक करिएगा। फिर इस तरह से आप दो फंदा का एक करते हुए आठ फंदे आपको बंद करने हैं। तो आप ये लोग एक किसी बच्चे को गिफ्ट भी दे सकते हैं। अभी ठंडा का मौसम है, दीजिएगा तो अभी बेबी को मोजा जितना हो उतना अच्छा रहेगा। तो आप मोजा हो या बेबी कैप हो, ये छोटा सा गिफ्ट उनको दीजिएगा तो बहुत ही खुश होंगे। तो देखिए दो चार छः आठ दस दो बारह चौदह पंद्रह, पंद्रह फंदे यहाँ पर मैंने आठ फंदे बंद कर लिए हैं और पंद्रह फंदे यहाँ पर बचे हैं। तो यहाँ से आप लोग इस तरह से दूसरा ऊल को ज्वाइंट कीजिएगा और फिर यहाँ से मैं आपको डिज़ाइन बता रही हूँ जो आप लोग इसमें डिज़ाइन क्या बनाइएगा। तो देखिए पहला फंदा आप लोग ये येलो कलर से पीला बुन लीजिएगा और फिर ये इस तरह से आप ऊल पर फंदे में आप सिलाई पर दो बार ऊल को लपेटिएगा और इस तरह से सीधा बुनते हुए आप लोग हर एक फंदा में सिलाई पर दो बार ऊल लपेट कर इस सिलाई को कंप्लीट कीजिएगा। तो ये डिज़ाइन उल्टी तरफ़ से बनता है तो मैं उल्टी तरफ़ में ये डिज़ाइन आपको बनाकर सिखाऊंगी। तो ये पंद्रह फंदों में आप इस तरह से सीधा तरफ़ से कीजिएगा। तो अब उल्टी तरफ़ में देखिए, जो आपको तीन फंदे इस तरह से उतारने हैं, फिर इस सिलाई पर रखना है। फिर तीनों में एक साथ आप सिलाई को डालकर इस तरह से आप उल सीधा बुनिएगा, फिर फंदा को इधर लाइएगा, उल्टा बुनिएगा, फिर उल को पीछे ले जाइएगा, फिर सीधा बुनिएगा, फिर तीन फंदे को उतारना है और एक सीधा, एक उल्टा और एक सीधा, फिर तीन फंदे को इस तरह से उतारना है और एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, इसी तरह से आप ये डिज़ाइन को बनाइएगा। तो देखिए अब सीधा तरफ़ में आपको ये सारे फंदे को इस तरह से येलो कलर से सीधा बुनना है। एक सिलाई सीधी तरफ़ से ये डिज़ाइन बन गया है। देखिए बनने के बाद कितना सुंदर लग रहा है। तो आप लोग सीधी तरफ़ से सीधी और उल्टी तरफ़ से उल्टी दो सिलाई बुनिएगा। तो अब देखिए फ्रेंड्स, ये रेड कलर से आपको दोनों साइड से सीधा बुनना है। तो ये बीच में आपको उल्टी उल्टी लाइन बनेगा। तो ये आप चार सिलाई बुनिएगा ताकि सीधा तरफ़ से दोनों तरफ़ से सीधा बुनिएगा, जो आपका दो लाइन बन जाएगा। तो येलो कलर का ये जो डिज़ाइन मैं बताई हूँ, ये आपको छः लाइन बनाने हैं और रेड कलर से आपको पाँच लाइन बनाने हैं। उसके बाद फिर आप ऊपर में जिस तरह से यहाँ पर दिख रहा है तो मैं ऊपर आपको बताऊंगी जो ये ऊपर आप कैसे बनाइएगा। तो पहले आप देख लीजिए, ये आपको सीधा तरफ़ से भी सीधा और उल्टा तरफ़ से भी सीधा बनाइएगा। तो ये लाइन आपको दो लाइन यहाँ पर दिखना चाहिए और उसके बाद फिर ये डिज़ाइन बनाइएगा और दो सिलाई सीधा उल्टा बुनिएगा। तो ये आपको पाँच छः बार बनाना है और इस ये डिज़ाइन रेड वाला पाँच लाइन बनाना है। तो उसके बाद फिर मैं आप, आपको ऊपर बताऊंगी।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये छः लाइन ये डिज़ाइन बन गया है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये पांच लाइन लाल वाला मैं बनाई हूँ। तो मैं आपको समझा दी हूँ कि आप लोग कैसे बनाइएगा। तो अब देखिए यहाँ पर मैं लास्ट में आपको बता रही हूँ जो फंदे घटाए थे वो कैसे बढ़ाऊँगी।
तो इस तरह से आप सीधा से भी सीधा बुनिएगा और उल्टा से भी सीधा बुनिएगा। और फ्रेंड्स, ये मैं न्यू बॉर्न बेबी से लेकर एक साल बेबी के लिए बता रही हूँ आपको। तो देखिए लास्ट में आप लोग फंदे इस तरह से आप बढ़ाइएगा और फिर आप इसी फंदा को इस पर चढ़ा लीजिएगा। फिर आप इसी को फिर दोबारा आपको जितना फंदे घटाए थे उतना बार आप इस सिलाई पर इस फंदा को रखकर आपको फंदे बढ़ाने हैं, ताकि ये मैं शुरू से तेईस फंदे बताई थी तो तेईस फंदे बढ़ाने के बाद ये बन जाए। तो इस तरह से देखिए जो आपको तेईस फंदे यहाँ बढ़ाकर बढ़ाने हैं। तो दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस फंदे बन गए हैं और तीन बार और हमको फंदे बढ़ाने हैं। तो ये आप तेईस फंदे बनाकर उसके बाद आप नीचे में जितना आपको बोली थी चौबीस सिलाई आपको दोनों तरफ़ से सीधा सीधा बुनना है। जब बारह लाइन आपका बन जाए तो आपका ये सॉक्स बनकर पूरा हो जाएगा। तो फिर मैं इस सॉक्स की आपको सिलाई करना बताऊंगी और फंदे बंद करना लास्ट में बताऊंगी जो आप लोग कैसे फंदे बंद कीजिएगा। तो देखिए ये बढ़ाने के बाद तेईस फंदे बन गए हैं और अब दोनों तरफ़ से सीधा सीधा बुनकर ये जो नीचे आपको दिख रहा है इतना लाइन आप लोग ऊपर इधर बनाना है।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये बेबी शूज़ बन के तैयार हो गया है। मैं ये आपको बोल समझा चुकी हूँ। यहाँ पर ये पीला वाला छः लाइन और रेड वाला पाँच लाइन और यहाँ फिर यह बारह लाइन जैसे यहाँ है वैसे यहाँ बनेगा। तो अब मैं आपको फंदे लास्ट में बंद करना बता रही हूँ जो आप लोग कैसे बंद कीजिएगा। तो इस तरह से देखिए दो फंदा का एक बनाते हुए आपको ये सारे फंदे लास्ट में बंद करने हैं। तो इसी तरह से आप ये तेईस फंदे को दो फंदा का एक करते हुए उल्टी तरफ़ से आप इसको बंद कर लीजिएगा। उसके बाद मैं आपको इसकी सिलाई बताऊंगी। तो उसके लिए आप लोग एक सुई और आगे मैं आपको एक डोरी बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए आप एक क्रोशिया ले लीजिए। और अगर आप इस सूज में पम पम लगाना चाहते हैं तो दो पम पम या फैंसी बटन या कोई भी फ्लावर बुनकर दो ले लीजिएगा ताकि आप सूज के ऊपर में लगा सकें। तो आगे आप लोग वीडियो देखते रहिए, मैं इसकी सिलाई कैसे करती हूँ ध्यान से आप लोग देखिएगा।
तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह आप सूज को मोड़ लीजिएगा और फिर यहाँ पर यहाँ से आपको पहले साइड सिलना है, यहाँ पे आप छोड़ दीजिएगा। तो आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक जहाँ ये रेड है वहाँ तक आपको सिलाई करना है, दोनों को मिलाते हुए अच्छी से आप दोबारा मजबूत पहले एक बार इधर से करते जाइए और फिर दोबारा इसको दोहराते हुए मजबूती से इसकी आप लोग सिलाई कर लीजिएगा। तो इसी तरह से आप लोग इसकी सिलाई मजबूती से करते हुए यहाँ तक आपको सिलना है। फिर मैं आगे आपको बताऊंगी जो क्या करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, फिर आपको यहाँ से सुई में इस तरह से यहाँ जो बुने हुए हैं इसको सुई को इस तरह से डालना है। चारों तरफ आपको इस बीच से आपको एक एक फंदे के बीच से सुई को निकालते हुए फिर इस तरह आपको ज़ोर से ऊल को खींचना है और मिलाते हुए आपको यहाँ पर इसकी सिलाई करना है, लाइन बाय लाइन मिलाते हुए, ताकि देखने में सुंदर लग सके। और फिर इधर आप सिल कर ऊल को कट कर लीजिएगा।
इसके लिए आपको एक सीजर चाहिए या ब्लेड भी ले सकते हैं। और फिर इस तरह से आप इसको सीधा करिएगा। और फिर इस ऊल के इधर में आपको एक नोक डालना है। और फिर इधर आप सीधा तरफ़ से फिर आपको ये जो भाग सिला हुआ है इसको छोड़ देना है। और यहाँ पर सुई को बीच के फंदे से इस तरह से निकालते हुए खींचिएगा। जिस तरह आप नीचे सिलाई किए हैं, इसी तरह इसको भी यहाँ पर आपको एक एक फंदे के बीच में सुई को डालते हुए खींचना है। तो ये आपका अब सूज बनकर तैयार हो जाएगा। तो ये देखने, आप किसी भी कलर में इस सूज को बना सकते हैं, किसी को गिफ्ट कर सकते हैं। ये बनने के बाद बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है। तो अब देखिए बस यहाँ जहाँ पर आपको पीला दिख रहा है, यहाँ तक आप इसकी इस तरह से ऊल को खींचिएगा और यहाँ पर भी आप लाइन बाय लाइन मिलाते हुए इसकी ऊपर से ही इसकी सिलाई कर लीजिएगा। और फिर देखिए यहाँ मैं दोनों कलर को मिक्स करते हुए तो फिर यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, इसको आपको लाइन बाय लाइन मिलाते हुए ऊपर से ही सिलाई कर लेना है। और मैं आपको बता चुकी हूँ, यहाँ पर आप कोई भी फ्लावर, फैंसी बटन या पॉम पॉम बनाकर यहाँ पर आप उसकी सिलाई कर सकते हैं। तो मैं देखिए एक फ्लावर बनाई हुई हूँ ऐसा रोज़, जो कि मैं यहाँ पर आपको देखिए आप कैसे सिलिएगा वो मैं बता रही हूँ। तो इस तरह से आप फ्लावर को रखिएगा और सुई को बीच से निकालिएगा इस तरह से।
और फिर आप यहाँ इसको ऊपर रख कर फ्लावर को सेट कर लीजिएगा ताकि ये देखने में और ब्यूटीफुल लगे। आप कुछ भी यहाँ पर लगा सकते हैं, फैंसी बटन, पॉम पॉम या कोई भी फ्लावर। तो मैं देखिए एक शूज़ ऐसा इसका बनाई हुई हूँ और ये मैं आपको डोरी बता दी हूँ जो आप दोनों कलर मिक्स करके सत्तर चेन बनाकर यहाँ पर आप ये छोटा सा नोक लगाकर गांठ लगा लीजिएगा या आप दोनों डोरी के साइड में एक छोटा छोटा पॉम पॉम बनाकर यहाँ पर सेट कर सकते हैं। और ये मैं देखिए डोरी कैसे लगाई हूँ, वो आपको मैं फ्लावर सेट करने के बाद आपको बता रही हूँ, तो आप लोग video को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैं फ्लावर सेट कर ली हूँ। तो अगर आप चाहें बिना डोरी का रखिएगा तो इस तरह से आपका ये इस तरह से आप बेबी के पैर में डालकर पहना सकते हैं। और अगर आप डोरी लगाना चाहते हैं तो फिर इधर सुई में आप इस तरह से ऊल को इस डोरी के एक छोर का भाग आप लगा लीजिएगा डालकर, फिर इस तरह से आप एक एक तो यहाँ आप सुई को इस तरह से दो उल्टा के बीच से इस तरह से फंसाइएगा और डोरी को इस तरह से खींचते हुए आप थोड़ी थोड़ी दूर पर ये दो लाइन छोड़ दीजिएगा। फिर इस तरह से आप खींचिएगा और ये चारों साइड आप डोरी को इस तरह से सूज में लगा लीजिएगा ताकि आपके बेबी के पैर में डालने में सुविधा हो। और डोरी से आप तो आप इस डोरी का इस तरह से इस्तेमाल करिएगा। देखिए ये पूरा सेट हो गया है। तो आप न्यू बॉर्न बेबी को भी ये पहना सकते हैं और साल भर बच्चे को भी पहना सकते हैं। इसमें आप उनका पैर रखकर इस तरह से आप टाइट से डोरी बांध दीजिएगा तो ये आपका शूज़ देखिए दोनों बनकर तैयार हो गया है। तो इसी तरह से ये शूज़ बनने के बाद देखिए कैसा लग रहा है। अगर आप इस पूछना चाहते हो तो comment करके पूछ सकते हैं। Thanks for watching my video.